आपको रेमंड के लिए ध्यान रखने हैं। पर राहुल, एक बार आपसे टाटा कम्युनिकेशंस पे समझना चाहेंगे। देखिए, नतीजे जो आए थे कंपनी के वो तिमाही दर तिमाही इतने अच्छे नहीं रहे थे, पर मैनेजमेंट की कमेंट्री के चलते यहाँ पे हम एक्शन देख रहे हैं। करीब साढ़े तीन परसेंट की तेज़ी है, क्योंकि ये स्टॉक जो है पिछले हफ्ते में अच्छी गिरावट का शिकार हो चुका है। जो ये रिकवरी इस काउंटर में आते हुए देख रहे हैं हम, क्या यहाँ से और भी तेज़ी की उम्मीद की जाए? टाटा कम्युनिकेशंस का चार्ट आपको कैसे लग रहा है? क्योंकि जहाँ तक मैं देख पा रही हूँ exactly 200 day moving average से के बाउंस दिखा रहा है।
बिल्कुल सृष्टि, और न केवल 200 रिमा के आसपास दिखा रहा है ट्रेड, और आज की जो कैंडल फॉर्म हुई है काफ़ी स्ट्रॉन्ग कैंडल फॉर्मेशन हुआ है। स्टॉक ने जो अभी रिसेंट में जो लोज बनाए थे, यानी कि दो से तीन सेशन पहले, वहीं उन्हीं लेवल्स के आसपास जो कि बैठते हैं करीबन 1170 के आसपास, वहां से स्टॉक ने एक स्ट्रॉन्ग मूवमेंट दिखाया है और अभी भी ग्यारह बारह सौ तैंतीस, बारह सौ चौंतीस के आसपास काम कर रहा है। इसका जो अगला जो हर्डल है सृष्टि, वो करीबन बैठता है बारह सौ पिचहत्तर के आसपास। अब स्टॉक में हमें देखना होगा कि ये जो आज इतनी बड़ी ग्रीन कैंडल फॉर्म हुई है, उसके साथ में कंटिन्यूएशन में कल के सेशन में या परसों के सेशन में किस तरीके से ये स्टॉक ट्रेड करता है, उसको हमें थोड़ा सा नोटिस करना होगा, क्योंकि एक सिंगल डे के मूव के उस पर हम पूरी तरीके से इन्वेस्टमेंट की राय नहीं दे सकते हैं। हो सकता है कि ये एक्स्ट्रा वॉल्यूम कहीं और से आ रही हो, और मुझे मेरा मानना है कि जब तक ये स्टॉक बारह सौ पिचहत्तर को क्रॉस नहीं करता है, वहां पे थोड़ा सा साइडवेज ही ट्रेड इसका आता हुआ दिखेगा। तो इसको वेट एंड वॉच लिस्ट में रखिए, और जिनके पास में भी स्टॉक ऑलरेडी होल्डिंग में है या पोजीशन है वो डेफिनेटली होल्ड आउट करें। मेरा मानना है कि आने वाले दिनों में हमें थोड़ा सा इसका क्लियर व्यू मिल पाएगा। जैसे ही स्टॉक के बारह सौ सत्तर, बारह सौ पचहत्तर के लेवल्स को क्रॉस करेगा, वहां से एक अच्छी तेजी इसमें बनती हुई दिखेगी।
ठीक है, टाटा कॉम साढ़े तीन परसेंट ऊपर है, लेकिन एक और शेयर है राहुल जी, लगे हाथ उस पर राय, राय दीजिए आप, ब्राइट कॉम। वैसे तो ज़्यादा इसकी चर्चा करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ऑलरेडी ये डाउन चैनल में है और लगातार लोअर सर्किट इसमें लग रहे हैं, लेकिन बहुत सारे ऐसे लोग होंगे जो शायद उम्मीद पे लेके बैठे होंगे कि शायद ऊपर आ जाए। चूंकि अब सेबी के रडार पर है, प्रमोटर्स को शो कॉज नोटिस दिया गया है कि उन्होंने अपने जो फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स है उसको उन्होंने इन्फ्लेट करके दिखाया है, बढ़ा चढ़ा के दिखाया है अपनी आय को, कमाई को। तो इसकी दिक्कतें तो बढ़ेंगी और इस तरह से ये गिरता रहेगा। क्या आप इस बात से इत्तेफाक रखते हैं कि जिसको जो मौका मिले इससे निकल जाए, क्योंकि ये सर्किट शायद खुलना मुश्किल लग रहा मुझे तो।
डेफिनेटली अभिषेक, और आप देखेंगे अगर इसकी हिस्ट्री में, अगर बीसीजी की आप हिस्ट्री देखेंगे तो करीबन दो हज़ार इक्कीस में इस स्टॉक के अंदर एक वर्टिकल तेजी बनी थी और वहां पे भी कंटिन्यूअस अपर सर्किट्स के राउंड चले थे और वहां पे उस टाइम पे मौके ढूंढे जा रहे थे खरीदारी के, और किसी भी लेवल से मिले वहां पे एक, एक ट्रेडर या इन्वेस्टर लेने के लिए रेडी था। बट इसकी ये जो पैटर्न है सर्किट टू सर्किट रन चलने का, उस उसके चलते मुझे लगता है जिस तरीके से आपने बोला कि जहां भी आपको अभी मौका मिले या अगर आपको ऐसी सिचुएशन मिले जहां पे आपका एग्जिट आपको पॉसिबल लग रहा है, तो आप उसमें से डेफिनेटली आप एग्जिट लें, क्योंकि यहाँ पे स्टॉक के अंदर कोई भी सपोर्ट अभी यहाँ पे मौजूद नहीं है और ये लगातार चलते हुए लोअर सर्किट्स कहाँ तक ले जाएंगे स्टॉक को वो कहना मुश्किल है। आ, काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे प्रेशर ऑलरेडी बिल्टअप है और अपने सारे ही मूविंग एवरेजेस के नीचे ये काम कर रहा है। वॉल्यूम्स हाल फिलहाल में हमने देखा है कि यहाँ पे थोड़ी सी बढ़त देखने को मिली है वॉल्यूम्स में, बट इन इस कैटेगरी के स्टॉक से हमें यहाँ पे एक अवॉइड कैटेगरी में ही रखते हुए यहाँ से हमें बचना चाहिए और जैसे ही मौका मिले आपको एग्जिट करना चाहिए।